नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम जानेंगे Rajasthan fire service question practice set 23 के बारे में। तो उससे पहले चैनल पर नए हैं तो एक बार सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अधिक समय ना लेते हुए टॉपिक को शुरू करते हैं। सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि मजदूरों की शिक्षा के लिए चलाई जाने वाली योजना या योजनाएं कौन सी हैं? ऑप्शन ए मजदूर शिक्षण प्रशिक्षण योजना, ऑप्शन बी स्वयं सेवी योजना, ऑप्शन सी ट्रिपल टाइप योजना और ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त सभी। तो चार ऑप्शन में हमें आंसर को सिलेक्ट करना है कि मजदूरों के लिए शिक्षा को लिए चलाई जाने वाली जो योजनाएं हैं वो कौन-कौन सी होती हैं। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी जो हैं वो मजदूरों की शिक्षा के लिए चलाई जाने वाली योजनाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दुर्घटना का खर्च हो सकता है। जब भी किसी भी स्थान के ऊपर दुर्घटना होती है तो उसका जो खर्चा है वो हो सकता है। ऑप्शन ए प्रत्यक्ष, ऑप्शन बी अप्रत्यक्ष, ऑप्शन सी कोई नहीं और ऑप्शन नंबर डी है दोनों। तो इन चार ऑप्शन में हमें आंसर को चेक करना है कि दुर्घटना के द्वारा जो खर्चा होता है वो कौन सा हो सकता है। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से एक्सरे है। एक्सरे जब कोई हड्डी वगैरह चोट लग जाती है, टूट जाती है, तो उस दौरान हम एक्सरे करते हैं। तो उसी एक्सरे के बारे में इसमें पूछा गया है कि एक्सरे है। Option A alpha, option B beta, option C gamma और ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त सभी। तो एक्सरे के प्रकार कौन से होते हैं, तो ये इनके अंदर हमें पता करना है। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। एक्सरा कितने प्रकार का होता है? तीन प्रकार का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। किसी प्रकार के अपार्टस में थैली से सांस लेकर और थैली में ही छोड़ी जाती है तो उस अपार्टस को किसके नाम से जाना जाता है? Option A open circuit, option B close circuit, option C atmospheric, option C self contain. तो चार ऑप्शन में हमें चेक करना है कि किस प्रकार के अपार्टस में थैली से सांस ली जाती है और जो सांस है वो CO2 gas उसी थैली के अंदर छोड़ दी जाती है, तो वो कौन सा होगा? तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, क्लोज जो सर्किट होता है वो क्लोज सर्किट होगा जिसके अंदर एक चमड़े का थैला होता है, एक साइड में CO2 gas और दूसरी साइड में ऑक्सीजन गैस होती है। कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस होगी उसके अंदर अशुद्ध हवा को शुद्ध करने के लिए कैल्शियम लारेंट के टुकड़े उसके अंदर डाले जाते हैं, जो कि CO2 gas को अवशोषित कर लेता है, जो विषैली गैस है उसको अवशोषित कर लेता है और जो ऑक्सीजन जो गैस बचती है उसको आगे की तरफ भेज देता है और इस प्रकार कंटिन्यू हमें सांस लेने का काम करते हैं। बहुत बार जब कैल्शियम लारेंट के जो टुकड़े अशुद्ध हवा को शुद्ध करने के दौरान डाले गए वो आपस में क्रिया नहीं कर पाते, जिसके कारण फायरमैन को अशुद्ध हवा ही लेनी पड़ती थी और बहुत बार उसकी जो है मृत्यु भी हो जाती थी। इसी कारण से इसको बंद कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। जब अधिक दूरी तक पानी को ले जाने की जो समस्या होती है तो उसे क्या कहा जाता है? पानी का जो प्रेशर है उसको अधिक दूरी पर लेकर के जाते हैं तो कौन सी समस्या देखने को मिलती है? Option A friction gain, option B friction loss, option C friction free, option number D है इनमें से कोई नहीं। तो जब भी पानी को अधिक दूरी तक लेकर के जाया जाता है तो उस दौरान क्या होता है? Friction loss, option number B friction loss होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि औद्योगिकरण की पर्यावरणीय समस्याएं कौन-कौन सी हैं? ऑप्शन ए है वायु प्रदूषण, ऑप्शन बी जल प्रदूषण, सी सीवरेज निस्तारण और ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त सभी। तो चार ऑप्शन में हमें आंसर को चेक करना है कि औद्योगिकरण की पर्यावरणीय समस्याओं के अंदर किनको शामिल किया गया। तो सभी जो समस्याएं हैं वो देखने को मिलती हैं, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण और सीवरेज निस्तारण। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आंखों की देखभाल के लिए रखी जाने वाली सावधानी कौन सी है? ऑप्शन ए तनाव मुक्त होना, ऑप्शन बी आहार, ऑप्शन सी स्वच्छता और ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त सभी। तो आंखों की सावधानी से या सुरक्षित रखने के लिए क्या रखना जरूरी है? उपरोक्त सभी। तनाव मुक्त होना जरूरी है, आहार और स्वच्छता, तो इन सभी का होना जरूरी है। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जमीन का अपनी जगह से खिसकना क्या कहलाता है? ऑप्शन ए भूकंप, ऑप्शन बी ज्वार, ऑप्शन सी चक्रवात और ऑप्शन नंबर डी है भूस्खलन। तो जमीन का अपनी जगह से खिसकना क्या कहलाता है? भूस्खलन कहलाता है। आंसर होगा option number D. Next question की तरफ बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कई मंजिला ऊंची बिल्डिंगों में आग को बुझाने के लिए प्रयुक्त लिया जाता है। जो बड़ी बड़ी हाई राइज जो बिल्डिंग्स होती है उन बिल्डिंगों की आग को बुझाने के लिए कौन सा उपकरण का प्रयोग लिया जाता है? Option A external hydrant, option B internal hydrant, option C rising mains और ऑप्शन नंबर डी है फायर बीटर। तो इन चार ऑप्शन में हमें आंसर को सिलेक्ट करना है। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जो राइजिंग मेंस होता है, हाई राइज जो बिल्डिंग्स होगी उनकी दीवार के साथ साथ एक खड़े पाइपों जो है वो लगाए जाते हैं जिसके अंदर पानी भरा होता है। जब भी जिस भी बिल्डिंग के जिस भी फ्लोर के अंदर आग लगेगी तुरंत वहां पे हमें होज को कनेक्ट करके और आग को बुझाने का काम करते हैं। तो इसी के बारे में पूछा गया कि कई मंजिला ऊंची जो बिल्डिंग होती है उसमें आग को बुझाने के लिए प्रयुक्त होता है, तो वो राइजिंग मेंस। इसी के माध्यम से हमें पानी लेकर के और आग को बुझाने का काम करते हैं। यह था आज का प्रैक्टिस सेट। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक आती रहेगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।